देखिए Indian polity जब हम पढ़ते हैं तो एक टर्म आती है, काफी कंफ्यूजन क्रिएट करती है। Indian polity में एक वर्ड आता है इंडिया के बारे में, that is union of state है। क्या है? Union of state. Why not federation of state? ये क्वेश्चन कई बार होता है कि हम कई बार देखते हैं कि वहां पर एक चीज लिखी होती है that is India, that is Bharat, और ये union of state को रिप्रेजेंट कर रहा है, not federation of state. और हम कहते हैं एक तरीके से हमारा इंडिया क्या है, that is federal in nature. Indian constitution क्या है? फेडरल इन नेचर, मतलब एक सेंट्रल गवर्नमेंट भी चलती है और स्टेट लेवल पर स्टेट गवर्नमेंट भी चलती है, केंद्र सरकार और राज्य सरकार चलती है। तो एक तरीके से ये तो federation फेडरल नेचर को रिप्रेजेंट कर रहा है। बट यहां पर हम एक टर्म यूज कर रहे हैं that is about the union of state, not a federation of state. क्यों भाई union of state why we are using and why we are not using the word term that is the federation of state? What is reason behind that? That question is asked in multiple time. So whenever we are talking about the union of state and federation of state, basic difference क्या है? Indian constitution है that is union of state, clear है। और जो अमेरिका का कॉन्स्टिट्यूशन है, अमेरिका में जब बात होती है दैट इज अबाउट द, वहां पर यूज होता है federation of state, समझ रहे हो, federation of state. जो सबसे बड़े एरिया वाइज आठ सबसे बड़े देश है ना, उसमें से सात जो देश है, सात के लगभग जो देश है वो union of state को फॉलो करते हैं, that follow union of state, clear है यहां तक? ओके, तो union of state और federation of state, बस बेसिक डिफरेंस ये है कि federation of state में क्या होता है, एग्रीमेंट से बनता है, ठीक है, एग्रीमेंट होता है, कई सारे जो स्टेट है उनके बीच में एक एग्रीमेंट होकर फिर एक कंट्री बनती है, ठीक है, एग्रीमेंट से बनता है, कोई समझौते से बनता है। तो कोई स्टेट चाहे अगर इनका एग्रीमेंट हो रखा है, ठीक है, एग्रीमेंट क्या होता है, किसी भी चीज पे कुछ शर्तें होती है, तो अगर कोई स्टेट चाहे कि मैं अलग होना चाहूं तो उस कंट्री से अलग हो सकता हूं, उनके पास पूरी पावर होती है क्योंकि वो एक तरीके का एग्रीमेंट है। बट union of state कह रहा है, फर्स्ट पॉइंट कहता है कि नो एग्रीमेंट, यहां पर कोई एग्रीमेंट नहीं होता है, कोई एग्रीमेंट नहीं होता है। एक कंट्री होता है, एक पूरा देश होता है, उसको एक प्रॉपर सिस्टम में चलाने के लिए अलग अलग स्टेट में बांट रखा है। एक तरीके से union of state यही कहता है कि एक बहुत बड़ा देश है, छोटे छोटे राज्यों में बांट रखा है। जबकि federation of state में हम ऐसे कह सकते हैं छोटे छोटे राज्यों को एक समझौता कर कर, एक एग्रीमेंट करके उनको मिला के एक बड़ा देश बना रखा है, ठीक है। तो एग्रीमेंट तो जैसे नहीं हो रहा है, जैसे अभी आप देख लो पॉलिटिकल पार्टियों में, हाँ गठबंधन होता है ना, एक तरीके से ऐसा समझ लो, नीतीश जी अगर गुस्सा हो गए तो मोदी जी के प्रॉब्लम आ जाएगी, तो एग्रीमेंट है भैया आपको बिहार को खूब देंगे, जो चाहिए वो लेते रहो, तो बस वो एग्रीमेंट यहाँ पर लफड़ा करता है। ऐसा हमारे देश के अंदर नहीं है। अगर एग्रीमेंट होता हमारे अंदर तो हमारे अंदर भी ऐसे हैदराबाद वगैरह वाले कहते तो हमें अलग जाना है, जे एंड के जम्मू एंड कश्मीर कब का अलग हो चुका होता अगर इस तरीके से federation of state agreement वाली टर्म आ जाती है। तो इसलिए हमारे यहाँ पर कोई एग्रीमेंट नहीं है। तो सेकंड लाइन कहता है कि नो स्टेट, कह रहा है कि no state can secede from it, कोई भी स्टेट इससे अलग नहीं हो सकता है। कोई भी जो एक कंट्री है, कोई भी बहुत बहुत बड़ा देश है, उससे कोई भी स्टेट अलग नहीं हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर कोई भी एग्रीमेंट नहीं है, राज्यों के बीच में कोई एग्रीमेंट नहीं हुआ है। एक पूरा बड़ा देश है भारत, एक बहुत बड़ा देश है, उस देश में कई डिफरेंट डिफरेंट स्टेट है, यूनियन टेरिटरी है। कितने राज्य है? अट्ठाईस राज्य है और आठ केंद्र शासित प्रदेश है एट प्रेजेंट टाइम। क्लियर है? Twenty eight plus eight that is at present time. तो आपको क्लियर हो गया ना कि union of state क्यों कहते हैं, federation state क्यों नहीं कहते, क्योंकि यहाँ पर कोई एग्रीमेंट नहीं हुआ, ये एक मिलाकर बनाया, ठीक है, इनको मिलाकर बनाया और कोई भी स्टेट इससे अलग नहीं हो सकता है। बस that is sufficient answer for this particular line. और एक हम यूज करते हैं ना कि India that is Bharat, India that is Bharat, दोनों नाम है इंडिया का, इंडिया भी लिख रखा है और भारत भी लिख रखा है। बीच में अफवाह उड़ी ना कि इंडिया वर्ड को हटा रहे हैं, तो उस time India that is Bharat दोनों वर्ड का यूज करने के पीछे मेन रीजन ये था कि कुछ लोग की टीम थी, इन्होंने कहा कि इंडिया रखते हैं, ठीक है, कुछ लोगों की टीम थी, उन्होंने कहा भारत रखते हैं। तो उस टाइम कंडीशन ऐसी थी कि आपको डिस्प्यूट में नहीं पड़ना है। आपने कहा ठीक है दोनों की बात मानो, इंडिया that is Bharat, दोनों को रख लो। फिर से पता चला बहुत मुश्किल से हमारा देश आज़ाद हुआ, बड़ी मुश्किल से संविधान बन रहा था, और अगर छोटे छोटे मैटर में अंदर ही वापस झगड़ा हो जाता तो अंग्रेज उसका फायदा उठा लेते हैं। इसलिए उस टाइम कंडीशन को ध्यान में रखते दोनों चीज़ें एक्सेप्ट कर ली गई। Thank you so much. Channel पर नए हो तो लाइक से सब्सक्राइब जरूर करें।